आज के इस टॉपिक के अंदर हम देखते हैं कि प्रीवियस, हम इसको लिंक करेंगे कि हमने प्रीवियस टॉपिक के अंदर जब डायमेंशन स्टाइल मैनेजर को एक्सेस कर लिया था और हमने इसकी इंपॉर्टेंस देखी थी, तो इस टॉपिक के अंदर हम मेनली देखते हैं कि क्या-क्या चेंजेस हम जाके उसके अंदर करेंगे, कौन सी ऐसी चेंजेस हम आ, जब कर लेंगे तो उसके बाद कौन क्या हमें स्क्रीन के ऊपर नज़र आएगा। यानी जिस तरह जब हम आ, इस लेक्चर के अंदर डायमेंशन स्टाइल्स में जाके मेजरमेंट्स देखेंगे और हम देखेंगे कि यूनिट्स हमारे जो हैं वो बहुत ही स्मॉलर साइज़ के नज़र आ रहे होंगे, वो विजिबल भी नहीं होते स्क्रीन के ऊपर। बट अकॉर्डिंग टू बाज़ दफ़ा जिस तरह डिमांड हमारी बढ़ जाती है या project की नेचर ये होती है कि आपने इस लेवल के ऊपर इस डायमेंशन साइज़ में यूनिट्स स्क्रीन के ऊपर शो कर रहे हैं, तो हम जाके चेक करेंगे कि फर्स्ट ऑफ ऑल जब हम डायमेंशन स्टाइल मैनेजर और मॉडिफाई में जाके यूनिट्स को कैसे चेंज करते हैं, और फिर मेनली हमारी बात आ जाएगी टेक्स्ट हाइट की कि हम टेक्स्ट हाइट को कैसे बढ़ाते हैं। और फिर जब हम स्क्रीन पर वापस आएंगे तो हम देखेंगे कि ईजिली जो है आराम के साथ हम जो डायमेंशन मेजर करेंगे वो हमें स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रही होगी। तो आइए बढ़ते हैं कैड की तरफ और देखते हैं कि वहाँ पर हम ये कैसे एग्जीक्यूट करते हैं।
तो हमने जैसा कि प्रीवियस टॉपिक को कंक्लूड किया था और हमने मेजरमेंट्स देखी, मेजरमेंट्स हो चुकी थी लेकिन उसकी जो टेक्स्ट का साइज़ था वो इतना स्मॉल था कि हमें नज़र नहीं आ रहा था। और हमने देखा कि हम किस तरह डायमेंशन स्टाइल मैनेजर के तक पहुंचते हैं और फर्दर हम इस लेक्चर के अंदर चेक करते हैं कि वहाँ से हम कौन सी ऐसी सेटिंग्स और कौन सी ऐसी चीज़ों को चेंज करते हैं कि हमारी जो डायमेंशंस हैं वो ईज़िली हम उनको रीड कर सकें। तो ये हमारे पास प्रीवियसली हमने यहाँ पे कंक्लूड किया था, ये हमारे पास एक लाइन है और ये लाइन के साथ हमने डायमेंशन मेजर की थी। ये एग्जैक्टली जैसे मैं कर्सर इसके ऊपर रखता हूँ तो ये यहाँ पे बिल्कुल साथ एक डॉट जो राइट साइड पे स्मॉल डॉट नज़र आ रहा है, इट मीन्स ये हमारी डायमेंशन है जो लिखी हुई है लेकिन वो अभी यहाँ पे उसका साइज़ इतना कम है जो विजिबल नहीं है। तो हमने प्रीवियस टॉपिक में जिस तरह दो मेथड देखे, अभी हम फ़िलहाल फॉर्मेट के अंदर जाकर और डायमेंशन स्टाइल के ऊपर क्लिक करते हैं तो ये हमारे पास एक विंडो ओपन हुई थी जो कि हमने प्रीवियस टॉपिक में देखी। अब हमारे पास यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शंस हैं जिनको हमने चेंज करना है। सबसे पहले सेट करंट, ये एक्चुअली अगर इसमें हम क्लिक करते हैं तो ये हमारी जो करंट सेटिंग्स हैं जितनी भी हुई हुई हैं, अगर हम इन्हीं को ही एज इट इज़ अप्लाई करना चाह रहे हैं, इसमें कोई तब्दीली नहीं करना चाह रहे हैं, जो यूनिट्स हैं वो इनको एज इट इज़ रखना चाह रहे हैं, तो हम इसको सेट करंट, अगर इसको हम नहीं भी छेड़ते तो ये अभी जो हमारे पास vu नज़र आ रहा है ये सेट करंट ही है, यानी जो अभी की सेटिंग्स हमारी स्क्रीन की ये जो नीचे चल रही हैं। इसके बाद हमारे पास न्यू है, अगर हमने कोई नया यहाँ पे ख़ुद से कोई डायमेंशन स्टाइल बनानी है और हम चाहते हैं कि वो यूनिट्स, अगर हम अभी चेक करेंगे कोई यूनिट स्पेसिफाई करना चाहें उसकी, यानी हम ख़ुद से क्रिएट करना चाहें कोई नया डायमेंशन स्टाइल और फिर हम इसको आगे एज इट इज़ अप्लाई भी करना चाहें, ये हमारे पास ये भी ऑप्शन मौजूद है। और नीचे हमारे पास फ़िलहाल जिस ऑप्शन में हम जा रहे हैं वो है मॉडिफाई।
Dimension style के बाद हम मॉडिफाई में जाएंगे। जैसे ही हम मॉडिफाई में क्लिक करते हैं, एक्चुअली हम मॉडिफाई मीन्स कि जो ऑलरेडी करंट Dimension Style हमने सेट किया हुआ है हम उसके अंदर चेंजेस करने जा रहे हैं, कुछ नई चीज़ें, नए ऑप्शंस पिक करने जा रहे हैं, नई चीज़ें ऐड करने जा रहे हैं। तो ये हमारे पास जैसे ही हम ओपन करते हैं तो एक नई विंडो जो है एक छोटी सी हमारे सामने ओपन हो चुकी है, जिसमें लाइन है, सिंबल है, एरोज हैं, टेक्स्ट, फिट, प्राइमरी यूनिट्स। तो यहाँ पे हमने जिन चीज़ों को चेंज करना है फ़िलहाल, सबसे पहले हम प्राइमरी यूनिट्स में आएंगे। प्राइमरी यूनिट्स में हम एग्जैक्टली इनको वही यूनिट्स कर देंगे जो हमने ऑलरेडी प्रीवियसली सेट किए हैं। उन यूनिट्स को हम सेट करेंगे जो यूनिट्स हमने यूनिट्स जब यूएन की कमांड इस्तेमाल की थी वहाँ सेट किए थे। तो यह हमारे पास यूनिट फॉर्मेट है, तो एग्जैक्टली हमने आर्किटेक्चरल यूनिट ही सेट किए थे। बाज़ औक़ात यहाँ पे भी जब आप चेंज करते हैं तो डेसिमल डिग्री सेट होता है, तो आपने इससे कंफ्यूज नहीं होना, आपने एग्जैक्टली इनको भी हम आर्किटेक्चरल कर देंगे और प्रिसीजन भी हम वही रख लेंगे जो हमने यूनिट सेट करते वक्त रखी थी। तो यहाँ पे हमने दो चेंजेस करनी है, यूनिट फॉर्मेट हमने चेंज कर दिया और इसकी प्रिसीजन को हमने सेम कर दिया जो हम ऑलरेडी फॉलो कर रहे थे। अब इसके साथ जो दूसरी चीज़ हम चेंज करेंगे, हम प्राइमरी यूनिट्स के बाद हम टेक्स्ट पे आएंगे। तो प्राइमरी यूनिट्स में दो चीज़ें अगेन नोट करें, यूनिट फॉर्मेट और प्रिसीजन, ये वही सेम दो चीज़ें हैं जो हमने यूनिट्स में ही सेट की थी। अब हम यहाँ पे आते हैं टेक्स्ट में। एक्चुअली ये है वो चीज़ हमारी, यहाँ पे वो हमसे टेक्स्ट स्टाइल पूछ रहा है, यहाँ पे वो टेक्स्ट कलर पूछ रहा है। अगर आप कलर बदलना चाहते हैं और आप चाहते हैं, ये देखें जैसा मैंने कलर बदला तो साथ जो है प्रीव्यू जो है, ये प्रीव्यू आ रहा है, एक्चुअली ये शो कर रहा है कि जब मेजरमेंट्स वहाँ हम जब नोट करेंगे वो कैसी होंगी। तो ये हमारे पास हमारा प्रीव्यू है जो हमें बता रहा है। तो यहाँ पे आप कलर सपोज येलो कर देंगे तो वो येलो हो जाएगा। तो हम कोई ऐसा कलर ब्लैक रहने दें आप बाय बाय लेयर, या it depends कि हम रेड में रखना चाहते हैं। ये है एक्चुअली हमारी टेक्स्ट हाइट। ये हाइट डिसाइड करेगी कि हमारे टेक्स्ट की विजिबिलिटी कितनी है। जितनी ये हाइट हम बढ़ा देंगे उतना टेक्स्ट ज़्यादा विजिबल हो जाएगा, और जितनी हाइट हम कम कर देंगे उतनी टेक्स्ट की हाइट जो है वो उसकी विजिबिलिटी कम होगी। अभी ये वन बाय फोर्थ है और हम फ़र्ज़ करें इसको ट्वेंटी कर देते हैं, और ट्वेंटी करने के बाद बाकी हम चीज़ें नहीं छेड़ते और हम ओके का यहाँ से बटन जो है वो प्रेस करके इसको क्लोज़ कर देते हैं। अब अगर आप नोट करें तो थोड़ा सा विजिबिलिटी हमारी जो है वो बढ़ गई है। इस पहले जब हमारी ड्राइंग थी तो ये बिल्कुल एक छोटा सा यहाँ पे एक ब्लैक स्पॉट नज़र आ रहा था, बट अब वो स्पॉट थोड़ा सा बढ़ गया है। तो थोड़ा सा अगर हम माउस को जो है वो रूल करें तो ये हमारे पास जो है वो रोल करें तो ये नज़र आ रहा है थाउजेंड फीट। बट अगेन एक चीज़ जो जो यहाँ पे याद रखने वाली है, कैड में सारी ड्राइंग्स में जब आप वर्क करेंगे, जब भी आप बग़ैर यूनिट के कुछ भी लिखेंगे तो वो उसको हमेशा इंचेस में कंसीडर करेगा, फीट्स में नहीं करेगा। अब हमने ट्वेंटी लिखा था, कोई यूनिट नहीं दिया था, हमने ना फीट का सिंबल रखा ना हमने इंच का सिंबल, तो उसने उसको ऑटोमेटिकली फीट में कंसीडर किया होगा। कैसे, हम दोबारा रिपीट कर लेते हैं। हम डी एंटर डायमेंशन दोबारा जाते हैं और यहाँ से हम जाते हैं मॉडिफाई में, और मॉडिफाई से हम चले जाते हैं टेक्स्ट में, तो उसने वन बाय एट जिसको फीट इंचेस के अंदर कंसीडर कर लिया। अब हम इसको टेक्स्ट हाइट को ही कुछ इस तरह कर लेते हैं कि सपोज़ हम 15 और सात फीट का सिंबल यूज़ कर देते हैं। जब आप सिंबल इस्तेमाल कर देंगे तो फिर इसको ये वही कंसीडर करेगा जो हम, अब हमने आप नोट करें तो बिल्कुल ये 15 के साथ दिस वन, ये जो यहाँ पे मेरा अभी माउस ये है, ये हमने एक सिंबल भी यूज़ कर दिया है जो बता रहा है कि ये 15 फीट है, इसको 20 फीट भी कर सकते हैं। तो ये बाज़ औक़ात अब ये क्वेश्चन के इसकी हाइट एग्जैक्टली हम यहाँ पे कितनी रखनी चाहिए, ये डिपेंड करता है हमारी नेचर ऑफ असाइनमेंट पे और डिमांड के ऊपर कि जहाँ हमने उसको सबमिशन करानी है। बाज़ औक़ात सबमिशन रिक्वायरमेंट्स के अंदर ये चीज़ें लिखी होती हैं कि आपने लाइन लगानी है, उसकी थिकनेस ये होनी चाहिए, लाइन कलर ये होना चाहिए, और बाज़ औक़ात टेक्स्ट के बारे में वहाँ मेंशन होता है कि डायमेंशन जो लेबलिंग है वो आपने किस साइज़ में करनी है। तो ये आगे जब हम जाएंगे हाउस प्लान की तरफ तो हम दोबारा इसको चेक भी कर लेंगे। तो हम यहाँ से इसको ओके करते हैं और यहाँ से हम इसको क्लोज। तो अब अगर आप नोट करें तो जैसे ही मैंने फीट का बढ़ाया है तो ये थाउजेंड फीट जो है ये बहुत क्लियरली मेरे पास यहाँ नज़र आ रहा है लिखा हुआ। अब हम फ़िलहाल इसको डिलीट कर देते हैं और एक और लाइन भी हम लगा के इस, इस मेथड को दोबारा क्विकली, ये सपोज हमने एक वर्टिकल लाइन और इसकी हम लाइन की मेजरमेंट्स हमने नहीं दी, हमने वैसे ही इसे क्लिक करके एंटर करके एंड कर दिया कहीं पे भी। अब हम चाहते हैं कि इस लाइन के लिए तो प्रोसेस हमारा स्टेप वन क्या था, हम जाएंगे यहाँ से डायमेंशन में और यहाँ से जाएंगे क्विक डायमेंशन, और क्विक डायमेंशन के साथ जो ये सिंबल नज़र आ रहा है ये ऑलरेडी आपको बता रहा है कि ये दो पॉइंट्स के दरमियान का डिस्टेंस जो है वो और लीनियर डिस्टेंस हमें यहाँ बता रहा है। तो यहाँ पे हम क्विक डायमेंशन के जाके क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जैसे ही ऑब्जेक्ट सेलेक्ट होगा वो कलर उसका टर्न चेंज हो जाएगा, वो थोड़ा सा ब्लूइश आपको लुक दे रहा है। एंटर करते हैं हम और इसके बाद हम किसी भी साइड के ऊपर, तो ये 339 फीट और 3 इंचेस है इसकी जो, अ, लेंथ ऑफ दिस लाइन है। तो इस तरह जब भी कभी आपने मेजर करनी होगी लाइन की लेंथ, तो इसके लिए सबसे पहले लाइन लगाने के बाद डायमेंशन, क्विक डायमेंशन, और फिर अगर हमने कुछ चेंजेस करनी है तो डायमेंशन स्टाइल मैनेजर, जिसको हम फॉर्मेट से भी एक्सेस कर सकते हैं और सिंपल डी कमांड जो हमने यूज़ की है वहाँ से भी हम नोट कर सकते हैं। तो इस तरह हम कैड के अंदर डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स की मेजरमेंट स्क्रीन के ऊपर शो करेंगे। तो इन दो टॉपिक्स के अंदर हमने, अ, चेक किया है कि किस तरह हम एक लाइन लगाने के बाद अगर स्क्रीन हमने वहाँ पे मेजरमेंट शो करनी हो, दिखानी हो, तो हम किस तरह कर सकते हैं। तो हमने सिंपलेस्ट कुछ कमांड्स को यूज़ करते हुए और उसके अंदर मेन डायमेंशन स्टाइल मैनेजर के अंदर कुछ चेंजेस करने के बाद एक क्वाइट विजिबल टेक्स्ट जो है हमारा स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है। तो इस तरह जब कभी ऑनवर्ड हम अब ड्राइंग मेजरमेंट्स की बात करेंगे तो इस तरह हम मेजर करेंगे।